तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Kishor commerce classes में। आज हम लोग बीएसटी में पढ़ने वाले हैं डायरेक्टिंग के बारे में, डायरेक्शन, निर्देशन, ठीक है। तो इस चैप्टर से जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, हमने उन सबको कलेक्ट किया है। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट अंदाज में। सबसे पहला क्वेश्चन है कि निर्देशन के प्रमुख तत्व हैं, ठीक है। निर्देशन के कितने तत्व होते हैं? दो, तीन, चार या छः, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? निर्देशन के मुख्यतः चार तत्व होते हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? चार तत्व। अगला क्वेश्चन क्या है? दिया कि निर्देशन की प्रबंध के स्तर पर आवश्यकता होती है, ठीक है। <clears throat> किस स्तर पर आवश्यकता होती है? उच्च स्तर पर या मध्यम स्तर पर या निम्न स्तर पर या सभी स्तर पर। तो देखिए जो निर्देशन है, डायरेक्शन है, वो प्रबंध के सभी स्तर पर आवश्यकता होती है इसकी, ठीक है। चाहे वो उच्च स्तर का हो, चाहे मध्यम स्तर हो या निम्न स्तर हो, यानी कि सभी स्तर पे इसकी आवश्यकता पड़ती है। अगला क्वेश्चन क्या है? निर्देशन है, निर्देशन क्या है? सर्वव्यापी है या निष्पादन अभिमुखी है, निरंतर कार्य है या सभी है, ठीक है। तो जो डायरेक्शन है यानी कि <clears throat> डायरेक्शन जो मतलब निर्देशन है वो क्या है, ठीक है। सर्वव्यापी है या निष्पादन अभिमुखी है, निरंतर कार्य है या उपयुक्त सभी है, ठीक है। तो जो निर्देशन है वो क्या है? इनमें से सभी है, ठीक है। यानी कि सर्वव्यापी भी है, निष्पादन अभिमुखी भी है, निरंतर कार्य भी है, यानी कि सभी। अगला क्वेश्चन क्या है? निर्देशन कर्मचारियों से संबंधित है। कौन से कर्मचारियों से संबंधित है? उच्च स्तर के या मध्यम स्तर के या निम्न स्तर के या सभी स्तर के। तो देखिए जो निर्देशन है, निर्देशन सभी स्तर के कर्मचारियों से संबंधित है, चाहे वो उच्च स्तर का हो, मध्यम स्तर का हो, ठीक है, या निम्न स्तर का हो, यानी कि सभी स्तर के कर्मचारियों से निर्देशन संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या है कि निर्देशन के तत्व हैं, इसमें से कौन से निर्देशन के तत्व हैं, ठीक है। ऑप्शन है आपके सामने पर्यवेक्षण, अभिप्रेरण, नेतृत्व या सभी। तो देखिए निर्देशन के तत्व कौन कौन से हैं? <clears throat> निर्देशन के तत्व पर्यवेक्षण भी है, अभिप्रेरण भी है, नेतृत्व भी है, यानी कि ये सभी हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सभी। अगला क्वेश्चन क्या है? निर्देशन है कैसा? अनिवार्य है, आवश्यक है या अनावश्यक है या समय की बर्बादी है, ठीक है। निर्देशन क्या है? अनिवार्य है, आवश्यक है, अनावश्यक है या समय की बर्बादी है, ठीक है। तो निर्देशन क्या है? निर्देशन अनिवार्य होता है, किसी भी संस्था के लिए निर्देशन क्या होना चाहिए? अनिवार्य होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? पर्यवेक्षण है, पर्यवेक्षण मतलब सुपरविजन, ठीक है। आवश्यक है या अनावश्यक है या समय की बर्बादी है या इनमें से कोई नहीं। तो सुपरविजन क्या होता है? सुपरविजन आवश्यक होता है, ठीक है, यानी कि कामों की देखरेख करना क्या होता है? जरूरी होता है।
अगला क्वेश्चन है कि पर्यवेक्षण प्रबंध का कौन सा स्तर है? <clears throat> जो पर्यवेक्षण है, सुपरविजन है, वो प्रबंध का कौन सा स्तर है? उच्च स्तर है, <clears throat> मध्यम स्तर है, या निम्न स्तर है, या ये सभी हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा निम्न स्तर है, ठीक है। पर्यवेक्षण प्रबंध का सबसे निचला स्तर होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? दिया है कि पर्यवेक्षण कर्मचारियों का क्या है? मित्र है, या मार्गदर्शक है, या दार्शनिक है, या ये सभी है। <clears throat> तो पर्यवेक्षण क्या होता है? कर्मचारियों का मित्र होता है, या मार्गदर्शक होता है, या दार्शनिक होता है, या ये सभी होता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सभी, ठीक है। मित्र भी है, मार्गदर्शक भी है, दार्शनिक भी है, यानी कि सभी। अगला क्वेश्चन है कि पर्यवेक्षक कड़ी है, किनके किनके बीच की कड़ी है पर्यवेक्षक, ठीक है। उच्च, उच्च एवं मध्यम प्रबंध के बीच, कर्मचारी एवं मध्यम प्रबंध के बीच, कर्मचारी एवं निम्न प्रबंध के बीच, या कर्मचारी और संचालक के बीच, ठीक है। तो देखिए जो <coughs> पर्यवेक्षक हैं, पर्यवेक्षक किनके किनके बीच काम करता है, ठीक है। तो <clears throat> पर्यवेक्षक जो होता है वो कर्मचारी और मध्यम प्रबंध के बीच में काम करता है, ठीक है। पर्यवेक्षक क्या है? निम्न प्रबंधक है। पर्यवेक्षक क्या है? निम्न प्रबंधक है। तो निम्न प्रबंधक मध्यम प्रबंधक और कर्मचारी के बीच में आएगा, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच की कड़ी का काम करता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? कर्मचारी एवं मध्यम प्रबंध के बीच। अगला क्वेश्चन क्या है? पर्यवेक्षण के तत्व हैं, ठीक है। इनमें से कौन से ऐसा मतलब है जो पर्यवेक्षण का तत्व है? नेतृत्व है, या नियोजन है, या निर्देश, सॉरी नेतृत्व का है, नियोजन का है, या निर्देशन का है, इनमें से कोई नहीं। मतलब पर्यवेक्षण किसका तत्व है? नेतृत्व का, या नियोजन का, या निर्देशन का, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा निर्देशन का, ठीक है। पर्यवेक्षण किसका तत्व है? निर्देशन का। अगला क्वेश्चन क्या है? कुशल निर्देशन के लिए अभिप्रेरणा है, ठीक है। कुशल निर्देशन के लिए अभिप्रेरणा आवश्यक है या अनावश्यक है, या धन की बर्बादी है, या समय की बर्बादी है, ठीक है। तो देखिए कुशल <clears throat> निर्देशन के लिए आपका जो अभिप्रेरण है, ठीक है, वो आवश्यक होता है, ठीक है। किसी भी संस्था में निर्देशन करने के लिए अच्छे तरीके से अभिप्रेरणा बहुत ही ज़रूरी होता है, आवश्यक होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? अभिप्रेरणा संसाधनों के निर्धारण का आधार होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि जो अभिप्रेरणा है वो साधनों के निर्धारण का आधार, मतलब किस साधनों के, सामूहिक, व्यक्तिगत या कार्य, या ये सभी, ठीक है। <clears throat> आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सभी का। आंसर क्या हो जाएगा? सभी का। अगला क्वेश्चन है, नेता में होती है, क्या होती है? बुद्धिमत्ता होती है, दूरदर्शिता होती है, आम आत्मविश्वास होता है, या ये सभी होता है, ठीक है। तो एक नेता में बुद्धिमत्ता भी होती है, दूरदर्शिता भी होती है, आत्मविश्वास भी होता है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है?
अगला क्वेश्चन है कि नेता अधीनस्थों से काम लेता है, ठीक है, कोई भी नेता अपने अधीनस्थों से कैसे काम लेता है? चातुर्य से या डंडे से या धमकाकर या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो भाई अगर आप किसी से डंडे से काम लेना चाहें तो काम आपका नहीं बनेगा, अगर किसी को धमकाना चाहें तो भी काम नहीं बनेगा। तो आप कैसे काम ले सकते हैं? तो चातुर्य से काम ले सकते हैं, ठीक है। तो कोई नेता अपने अधीनस्थों से बहुत ही चतुराई से काम लेता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? नेतृत्व है, नेतृत्व क्या है? समय की बर्बादी है या आवश्यक है या धन की बर्बादी है या अनावश्यक है, ठीक है। तो जो नेतृत्व है वो क्या है? आवश्यक होता है, मतलब किसी भी संस्था में नेतृत्व आवश्यक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि नेता होता है, नेता कैसा होता है? जन्म से होता है या बनाया जाता है या जन्म से और बनाया जाता है, दोनों या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? नेता का जो गुण होता है वो जन्मजात भी होता है और आगे चलकर बनाया भी जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, जन्म से और बनाया भी जाता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या है? प्रबंधक होता है, प्रबंधक क्या होता है? बॉस होता है, स्वामी होता है या नेता होता है या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो प्रबंधक होता है वो क्या होता है? एक नेता की तरह काम करता है, ठीक है। प्रबंधक क्या होता है? एक नेता की तरह काम करता है, नेता होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? संप्रेषण के न्यूनतम पक्षकार होते हैं, संप्रेषण के पक्षकार कितने होते हैं? दो, चार, आठ और सोलह। तो आंसर क्या हो जाएगा? संप्रेषण के दो पक्षकार होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि संप्रेषण जाल के प्रकार होते हैं, संप्रेषण जाल के कितने प्रकार होते हैं? दो, चार, छः या आठ, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? संप्रेषण जाल के चार प्रकार होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? संप्रेषण प्रक्रिया के चरण या तत्व कितने होते हैं, ठीक है। संप्रेषण प्रक्रिया के चरण या तत्व कितने होते हैं? चार, पाँच, छः या आठ। तो आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आठ, ठीक है। संप्रेषण के न्यूनतम पक्षकार दो, संप्रेषण जाल के प्रकार चार और संप्रेषण प्रक्रिया के चरण आठ, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अंगूरी लता संप्रेषण होता है, ठीक है। अंगूरी लता संप्रेषण कैसा होता है? औपचारिक होता है, सॉरी अनौपचारिक, औपचारिक, लिखित या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा अनौपचारिक, ठीक है। आंसर क्या होगा? आंसर होगा अनौपचारिक, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? प्रभावी संप्रेषण के लिए आवश्यक है। प्रभावी संप्रेषण के लिए क्या आवश्यक है? स्पष्टता, शिष्टता, निरंतरता या सभी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी जरूरी हैं, ठीक है। प्रभावी संप्रेषण के लिए सभी जरूरी होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि आप संप्रेषण का प्रमाण रखना चाहते हैं तो आपको संप्रेषण का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। मतलब अगर आप संप्रेषण का प्रमाण रखना चाहते हैं तो किस प्रकार के संप्रेषण का यूज करिएगा? अनौपचारिक, औपचारिक या मौखिक या कोई नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आपको औपचारिक संप्रेषण का उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है। आंसर क्या होगा? औपचारिक संप्रेषण। अगला क्वेश्चन है कि प्रभावी संप्रेषण में बाधाएं हैं, भाषा की, दूरी की, व्यक्तिगत भिन्नता की या सभी की, ठीक है। तो एक मतलब प्रभावी संप्रेषण में बहुत सारी बाधाएं होती हैं, जिसमें भाषा भी होता है, दूरी भी होता है, व्यक्तिगत भिन्नता भी होता है, यानी कि ये सभी हो सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, समतल संप्रेषण में सुझाव का प्रवाह होता है, किधर होता है? ऊपर की ओर, नीचे की ओर या समतल स्तर पर या सभी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, चूँकि संप्रेषण कैसा है, समतल है, तो प्रवाह भी क्या होगा, समतल ही होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, समतल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि संप्रेषण के प्रकार हैं, संप्रेषण के प्रकार लिखित हैं, मौखिक है, औपचारिक है या इनमें से सभी हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, संप्रेषण के जो प्रकार हैं वो इनमें से सभी हैं, ठीक है, यानी कि लिखित भी है, औपचारिक भी है, मौखिक भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रभावी संप्रेषण में भाषा का उपयोग नहीं होना चाहिए, ठीक है, यानी कि सम, अगर आपको संप्रेषण करना है, प्रभावी संप्रेषण है, ठीक है, तो उसमें किस प्रकार के भाषा का उपयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन है स्पष्ट, प्रभावी, अस्पष्ट और शालीन, ठीक है। तो देखिए अगर आप स्पष्ट भाषा यूज़ करते हैं तब तो संप्रेषण ठीक ठाक हो जाएगा, प्रभावी भाषा का यूज़ करिएगा तभी आपका संप्रेषण ठीक ठाक रहेगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप अस्पष्ट भाषा का यूज़ करना शुरू करते हैं तो आपका संप्रेषण थोड़ा सा गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, अस्पष्ट भाषा का उपयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, अस्पष्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, कार्य पर स्वयं विकास आवश्यकताएं किसके द्वारा पूर्ण की जाती हैं, ठीक है। कार्य पर स्वयं विकास आवश्यकताएं किनके द्वारा पूर्ण की जाती है, ठीक है। कार्य में मेहनत, गुणवत्तापूर्ण उत्पादन आश्वस्त करना या प्रशिक्षण कार्यक्रम में भागीदारी या उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, प्रशिक्षण कार्यक्रम में भागीदारी, ठीक है, प्रशिक्षण कार्यक्रम में भागीदारी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आमने सामने संपर्क करना कौन सा संप्रेषण है, ठीक है। अगर हम आमने सामने आकर के बात करते हैं, संपर्क करते हैं, तो इससे कौन सा संप्रेषण होगा, ठीक है, मौखिक, लिखित या दोनों या इनमें से सभी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से सभी। अगर हम आमने सामने आते हैं तो मौखिक भी हो जाएगा, लिखित भी होगा, यानी कि सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि संप्रेषण होना चाहिए, ठीक है, कैसा होना चाहिए, सरल, कठिन, उचित या इनमें से कोई नहीं। तो संप्रेषण कैसा होना चाहिए, उचित होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, निर्देशन प्रबंध का कौन सा पहलू है, व्यवहारिक पहलू है या सैद्धांतिक पहलू है या अंतर व्यक्तिगत है या सकारात्मक है, ठीक है। तो ये क्या है, निर्देशन प्रबंध का अंतर व्यक्तिगत पहलू है, सॉरी पहलू नहीं है, ठीक है, यानी कि जो निर्देशन है वो प्रबंध का अंतर व्यक्तिगत पहलू नहीं है।
अगला क्वेश्चन है कि यदि आप संदेश वाहन का प्रमाण रखना चाहते हैं तो आपको कौन से संदेश वाहन का यूज करना पड़ेगा? ठीक है, अनौपचारिक, औपचारिक, मौखिक या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मौखिक। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? मौखिक। अगला क्वेश्चन क्या है? दिया कि अभिप्रेरणा का सिद्धांत जो आवश्यकताओं को क्रमबद्ध करता है किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ठीक है, अभिप्रेरणा का सिद्धांत जो आवश्यकताओं को क्रमबद्ध करता है किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ऑप्शन है Fred Luthans, Scott, Abraham Maslow या पीटर एफ ड्रकर। ठीक है, तो जो ये सिद्धांत था वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? अब्राहम मास्लो द्वारा। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? अब्राहम मास्लो। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा वित्तीय प्रोत्साहन है? ठीक है, इसमें से कौन सा है जो वित्तीय प्रोत्साहन देता है? पदोन्नति, रहतिया प्रोत्साहन, पद सुरक्षा या कर्मचारी भागीदारी। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा रहतिया प्रोत्साहन। ठीक है, आंसर हो जाएगा रहतिया प्रोत्साहन। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? ठीक है, संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व कौन सा नहीं है? डिकोडिंग, संप्रेषण, माध्यम या संदेश प्राप्त करता। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा संप्रेषण। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? संप्रेषण। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन सा निर्देशन का तत्व नहीं है? ठीक है, निर्देशन का तत्व कौन सा इसमें नहीं है? अभिप्रेरणा, संप्रेषण, हस्तांतरण या पर्यवेक्षण। <clears throat> Answer क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हस्तांतरण। ठीक है, आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।